जैसा कि ऑर्डर नंबर 14 के तहत इश्यूज को फ्रेम किया जाता है, तो इश्यूज फ्रेम करने के लिए अभी जो हम ऑर्डर डिस्कस कर रहे हैं ऑर्डर नंबर 11 और ऑर्डर नंबर 14 से पहले के जो भी ऑर्डर है वो सारे के सारे ऑर्डर यूजफुल होते हैं। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे order number 11 of CPC, जो कि Discovery and Inspection यानी कि प्रकटीकरण और निरीक्षण से संबंधित है। इस ऑर्डर में रूल नंबर 1 से लेकर रूल नंबर 23 तक दिए गए हैं, जो कि सारे के सारे आज इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे। इन सभी को कवर करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि भाई डिस्कवरी का मतलब क्या होता है। डिस्कवरी का मतलब होता है ट्रायल के शुरू होने से पहले का वो प्रोसीजरल एस्पेक्ट, वो प्रोसीजर जिसके तहत हर एक पार्टी को अपॉर्चुनिटी दी जाती है, अवसर प्रदान किया जाता है कि भाई अगर उन्हें अपोजिट पार्टी से कोई एविडेंस ऑब्टेन करना है तो वो कर सकती हैं। और ये जो अपॉर्चुनिटी दी जाती है ये दो तरीकों से दी जाती है। एक तो इंटेरोगेटरीज के थ्रू, जो पार्टी है उनको मौका दिया जाता है कि भाई वो with the leave of court, court की अनुमति से क्या कर सकती हैं, इंटेरोगेटरी बनाकर, मतलब जो भी प्रश्न वो पूछना चाहती हैं अपोजिट पार्टी से, उनकी लिस्ट बनाकर क्या कर सकती हैं, with the leave of court, court में डिलीवर कर सकती हैं और फिर अपोजिट पार्टी से उन सभी सवालों के जवाब वो ले सकती है। दूसरा तरीका है कि भाई अगर अपोजिट पार्टी के पोजेशन में कोई डॉक्यूमेंट है जो कि मैटर इन क्वेश्चन से संबंधित है तो वो उसको भी ऑब्टेन कर सकती हैं। तो यहाँ पर इन दोनों तरीकों को आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले जो इंटेरोगेटरी से संबंधित प्रोविजन है वो दिए गए हैं रूल नंबर 1 से लेकर रूल नंबर 11 तक and rule number 21 and rule number 22। ये सब आपका इंटेरोगेटरी से संबंधित रूल्स हैं। इसके अलावा रूल नंबर 12 से लेकर रूल नंबर 14 तक डॉक्यूमेंट की डिस्कवरी से संबंधित है। और इनके अलावा रूल नंबर 15 से लेकर रूल नंबर 19 तक जो दिए गए हैं ऑर्डर नंबर 11 में, वो डॉक्यूमेंट के इंस्पेक्शन से संबंधित है। तो चलिए इन सभी रूल्स को स्टेप बाय स्टेप कवर करते हैं। तो यहाँ पर इंटेरोगेटरी से संबंधित जो रूल दिए गए हैं ऑर्डर नंबर 11 में, इनको समझने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि भाई इंटेरोगेटरीज का मतलब क्या होता है। इंटेरोगेटरीज का मतलब होता है अ सेट ऑफ क्वेश्चंस जो कि with the leave of the court, court की परमिशन से एक पार्टी के द्वारा दूसरी पार्टी को एडमिनिस्टर किए जाते हैं। वो सेट ऑफ क्वेश्चन क्या कहलाता है, इंटेरोगेटरीज कहलाता है। यानी कि एक पूरी सवालों की लिस्ट होती है जो कि एक पार्टी दूसरी पार्टी को एडमिनिस्टर करती है कोर्ट की परमिशन लेके। तो यहाँ पर CPC के प्रोविजंस के तहत कोई भी पार्टी सूट की क्या कर सकती है, कोर्ट में अप्लाई कर सकती है किस चीज के लिए, दूसरी पार्टी को इंटेरोगेटरीज एडमिनिस्टर करवाने के लिए। जैसे ही आपकी प्लेंट फाइल होती है उसके बाद आपका डिफेंडेंट क्या करता है, रिटर्न स्टेटमेंट फाइल करता है। फिर उसके बाद जो कोर्ट है वो क्या करते हैं, फर्स्ट हियरिंग के लिए पार्टीज को सम्मन भेजते हैं। अब यहाँ पर अगर कोई पार्टी को ऐसा लगता है कि भाई अभी कुछ चीजें हैं जिनका जवाब होना जरूरी है और वो चीजें दूसरी पार्टी से पूछी जानी जरूरी है, तो तब जिस पार्टी को ऐसा लग रहा है वो क्या कर सकती है, कोर्ट में अप्लाई कर सकती है और कोर्ट से ऑर्डर ऑब्टेन कर सकती है दूसरी पार्टी को इंटेरोगेटरीज एडमिनिस्टर कराने के लिए। अब अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भाई कौन एडमिनिस्टर करा सकता है इंटेरोगेटरीज, तो भाई कोई भी पार्टी अप्लाई कर सकती है कोर्ट में दूसरी पार्टी को इंटेरोगेटरीज एडमिनिस्टर कराने के लिए अनुमति प्राप्त करने के लिए, यानी कि चाहे वो प्लेंटिफ हो चाहे वो डिफेंडेंट हो। यानी कि जो प्लेंटिफ है वो डिफेंडेंट को एडमिनिस्टर कर सकता है with the leave of court, इंटेरोगेटरीज इसी तरीके से डिफेंडेंट प्लेंटिफ को एडमिनिस्टर कर सकता है interrogatories with the leave of court, और सिमिलरली जो प्लेंटिफ है या फिर डिफेंडेंट है वो को प्लेंटिफ या फिर को डिफेंडेंट को interrogatories with the permission of court with the leave of court administer कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें इंटेरोगेटरी से रिलेटेड रूल की, तो रूल नंबर वन ये कहता है कि किसी भी सूट में चाहे वो प्लेंटिफ हो या फिर डिफेंडेंट हो, वो क्या कर सकते हैं, कोर्ट से लीव लेकर, कोर्ट से परमिशन लेकर क्या कर सकते हैं, डिलीवर कर सकते हैं इंटेरोगेटरीज राइटिंग में for the examination of opposite party, opposite party के एग्जामिनेशन के लिए या फिर अपोजिट पार्टी में जो पक्षकार हैं उनमें से किसी एक पक्षकार के एग्जामिनेशन के लिए या फिर एक से ज़्यादा पक्षकार के पार्टीज के एग्जामिनेशन के लिए। और ये जो इंटेरोगेटरीज है जब डिलीवर की जाएगी, इंटेरोगेटरी के फुट पर नोट पड़ा होना चाहिए क्या कि भाई ये जो इंटेरोगेटरी है इनका आंसर किस पर्सन से रिक्वायर किया गया है, जिससे भी इंटेरोगेटरी का आंसर चाहिए उसका नाम उसके फुट पर स्टेट किया गया होना चाहिए कि भाई इस सवाल का जवाब ये पर्सन देगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इसके बाद प्रोवाइजो में ये बात मेंशन है कि भाई कोई भी पार्टी सेम ही पार्टी को इंटेरोगेटरी का एक से ज्यादा सेट डिलीवर नहीं करेगी without an order for that purpose, बिना कोर्ट के ऑर्डर के। अगर मान लो कोर्ट ने इस चीज के लिए ऑर्डर दे दिया है कि आप एक से ज्यादा सेट इंटेरोगेटरी का सेम ही पार्टी को क्या कर सकते हैं, डिलीवर कर सकते हैं, तब तो अलग बात है। लेकिन अगर ऑर्डर नहीं आया है इस चीज का, तब तक कोई पार्टी सेम ही पार्टी को एक से ज्यादा इंटेरोगेटरी का सेट डिलीवर नहीं कर सकती है। नेक्स्ट प्रोवाइजो में ये बात मेंशन है कि अगर कोई इंटेरोगेटरी सूट के किसी भी ऐसे मैटर से संबंधित नहीं है जो कि क्वेश्चन में है, तो तब ऐसी इंटेरोगेटरी को इररिलेवेंट माना जाएगा, भले ही वो विटनेसेस के ओरल क्रॉस एग्जामिनेशन के तहत एडमिसेबल होती हो, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर कोई इंटेरोगेटरी सूट के किसी भी ऐसे मैटर से रिलेटेड नहीं है जो क्वेश्चन में है, तो उसको इररिलेवेंट समझा जाएगा। जैसा कि रूल नंबर वन के तहत मैंने आपको बताया कि भाई इंटेरोगेटरीज अगर आपको अपोजिट पार्टी को डिलीवर करानी है तो आपको इस चीज के लिए पहले कोर्ट से लीव लेनी पड़ती है। तो रूल नंबर टू में ये बात मेंशन है कि अगर आप एप्लीकेशन डाल रहे हैं इंटेरोगेटरीज को डिलीवर करने के लिए, लीव ऑब्टेन करने के लिए कोर्ट से, कोर्ट से अनुमति लेने के लिए आप एप्लीकेशन कर रहे हैं कि भाई हमें इंटेरोगेटरी डिलीवर करनी है, आप हमें अनुमति दें, तो जो भी पर्टिकुलर्स आप इंटेरोगेटरीज में प्रपोज कर रहे हैं डिलीवर करवाने के लिए, वो पहले आप कोर्ट में सबमिट करेंगे और फिर कोर्ट आपके एप्लीकेशन किए जाने से सात दिन के अंदर डिसाइड करके बताएगी कि ये इंटेरोगेटरीज डिलीवर करने के लिए वो आपको अनुमति दे रही है या नहीं दे रही है। ठीक है, तो ये रूल नंबर टू में बस आपने इतना ध्यान रखना है। इसके बाद रूल नंबर फोर में ये बात मेंशन है कि भाई जो इंटेरोगेटरीज का फॉर्म है वो कैसा होगा, वो ऐसा होगा जैसे कि फॉर्म नंबर टू आपका अपेंडिक्स सी में प्रोवाइड किया गया है with required variation as per requirements. इसके बाद रूल नंबर एट में बात मेंशन है कि भाई जो इंटेरोगेटरीज के आंसर किए जाएंगे वो बाय एफिडेविट किए जाएंगे और जो एफिडेविट है वो विद इन टेन डेज या फिर with in such other time जैसे कि कोर्ट अलाउ करती है फाइल किया जाएगा।
इसके बाद रूल नंबर नाइन में बताया गया है कि जैसे कि हम इंटेरोगेटरीज का आंसर कर रहे हैं बाय एफिडेविट, तो वो जिस फॉर्म में होगा वो फॉर्म आपका फॉर्म नंबर थ्री है जो कि अपेंडिक्स सी में दिया गया है। उसी फॉर्म में आप इंटेरोगेटरीज बाय एफिडेविट क्या करेंगे, फाइल करेंगे with required variation as per the need. Rule number five के तहत आपको ये पता चलता है कि जो कॉरपोरेशन है या फिर बॉडी ऑफ पर्सन है, अगर वो सूट में पार्टी है, सूट में पक्षकार हैं, तो उनके अगेंस्ट अपोजिट पार्टी क्या कर सकती है, इंटेरोगेटरी डिलीवर कराने के लिए कोर्ट में अप्लाई कर सकती है। जो भी उस कॉरपोरेशन का या फिर बॉडी ऑफ पर्सन का मेंबर है या फिर ऑफिसर है, उनको इंटेरोगेटरी डिलीवर कराने के लिए जो अपोजिट पार्टी है वो कोर्ट में अप्लाई कर सकती है और फिर अकॉर्डिंगली कोर्ट क्या कर सकती है, ऑर्डर दे सकती है। तो रूल नंबर फाइव से बस इतनी बात आपने ध्यान रखनी है। रूल नंबर सिक्स में ये बताया गया है कि जो पार्टीज हैं कुछ ग्राउंड्स पर जिनको मतलब इंटेरोगेटरीज एडमिनिस्टर कराया जा रहा है, क्या कर सकती हैं, ऑब्जेक्शन रेज कर सकती हैं। तो ये आपका रूल नंबर सिक्स इंपॉर्टेंट है प्री पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पर क्या क्या ग्राउंड्स हैं, तो जैसे कि पार्टी ये कह सकती है कि भाई ये जो क्वेश्चन है ये स्कैंडलस है, ये क्वेश्चन इरेलीवेंट है, ये क्वेश्चन बोनाफाइडली एग्जिबिटेड नहीं होते हैं, ये सद्भावनापूर्वक प्रदर्शित नहीं होते हैं। या फिर ऐसे कह सकती है कि भाई इस मैटर से रिलेटेड जो सवाल जवाब किए जा रहे हैं, इस मैटर को इंक्वायर करना इस स्टेज पर सफिशिएंटली मटेरियल नहीं है। और या फिर ये कह सकती है कि भाई इस क्वेश्चन का जवाब ना देने के लिए मुझे प्रिविलेज मिला हुआ है, जैसे कि INDIAN EVIDENCE ACT के तहत सेक्शन 121 से लेकर 129 तक प्रिविलेजेस डिस्कस किए गए थे, जो कि आपको आई बटन पर भी मिल जाएंगे। तो ऐसा भी कह सकती है पार्टी कि हमें प्रिविलेज है कि हम इस क्वेश्चन का आंसर ना करें, या फिर किसी अन्य ग्राउंड पर, किसी अदर ग्राउंड पर पार्टी ऑब्जेक्शन रेज कर सकती है उन इंटेरोगेटरीज के लिए जो कि उससे पूछे जा रहे हैं, जो कि उसको एडमिनिस्टर किए गए हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन जो पूछा गया है वो स्कैंडलस है लेकिन रेलेवेंट है, तो इस सिचुएशन में इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है, भले ही वो क्वेश्चन स्कैंडलस हो, अगर वो क्वेश्चन रेलेवेंट है तो इस आधार पर आप ऑब्जेक्शन रेज नहीं कर सकते हैं कि भाई ये क्वेश्चन स्कैंडलस था। रूल नंबर सेवन के तहत ये बात मेंशन है कि किसी भी इंटेरोगेटरीज को इस आधार पर कि भाई वो अनरीजनेबली या फिर विक्शियसली क्या की गई है, एग्जिबिट की गई है, सेट असाइड करवाया जा सकता है। या फिर अगर कोई इंटेरोगेटरीज प्रोलिक्स है, ऑप्रेसिव है, अननेसेसरी है या फिर स्कैंडलस है, तो इस आधार पर उसको स्ट्रक आउट करवाया जा सकता है। तो इन दोनों में से भी किसी भी चीज़ के लिए अगर आप क्या कर रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं कोर्ट में कि भाई इसको सेट असाइड कर दो इंटेरोगेटरी को या फिर इसको स्ट्रक आउट करो, तो आप अप्लाई कर सकते हैं within seven days after service of interrogatories. जैसे ही आपको इंटेरोगेटरीज डिलीवर हुई है उस दिन से सात दिन के अंदर आप यहाँ पर जो ग्राउंड्स दिए गए हैं इस आधार पर उसको सेट असाइड करवाने के लिए या फिर यहाँ पर जो ग्राउंड डिस्कस किए हैं इस आधार पर उनको स्ट्रक आउट करवाने के लिए इंटेरोगेटरीज को क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, एप्लीकेशन डाल सकते हैं।
रूल नंबर 10 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कहा गया है no exceptions shall be taken to any affidavit in answer. Answer में जो भी एफिडेविट दिया गया है एज पर रूल नंबर 8, जैसे कि कहा गया है कि जो इंटेरोगेटर्स डिलीवर किए जाएंगे उनका रिप्लाई आप एफिडेविट में करेंगे, उनका आंसर आप एफिडेविट के थ्रू करेंगे विद इन 10 डेज या फिर within such other time as the court may allow. ठीक है, तो अब आप आंसर कर रहे हैं एफिडेविट में, अब जो आंसर किए गए हैं ना एफिडेविट में उसको लेकर कोई ऑब्जेक्शंस नहीं उठाया जाएगा। एक्सेप्शंस मतलब ऑब्जेक्शंस, ठीक है, कोई आपत्ति नहीं उठाई जाएगी। लेकिन अगर ये ऑब्जेक्ट किया जाता है कि भाई आंसर में एफिडेविट दिया गया है, इट इज नॉट सफिशियंट, तो अब ये चीज जो है ये चीज कोर्ट डिटरमाइन करेगा। आपने ऑब्जेक्ट किया है कि भाई ये चीज सफिशियंट नहीं है, तो अब कोर्ट ये डिटरमाइन करेगा कि सफिशियंट है या इनसफिशियंट है। तो ये बात लिखी है रूल नंबर 10 में।
रूल नंबर 11 में ये बात मेंशन है कि अगर जिस पर्सन को इंटेरोगेटरी क्या किया गया, डिलीवर किया गया है, जिस पर्सन को इंटेरोगेट किया गया है वो किसी इंटेरोगेटरी का या फिर ऐसे कह सकते हैं जो सेट ऑफ क्वेश्चन दिया गया था उनमें से किसी क्वेश्चन का आंसर करने से ओमिट कर देता है, आंसर नहीं करता है, या फिर अगर आंसर कर रहा है तो इनसफिशिएंटली करता है, तो इस सिचुएशन में वो पार्टी जिसने इंटेरोगेटरी डिलीवर किया था वो क्या कर सकती है, कोर्ट में अप्लाई कर सकती है कि भाई आप क्या करें, उस पर्सन को ऑर्डर करें कि वो जिस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए वो ओमिट किया उसका आंसर करे, या फिर जिस क्वेश्चन को उसने इनसफिशिएंटली आंसर किया है उसको सफिशिएंटली आंसर करे। तो यहाँ पर कोर्ट में एप्लीकेशन जाएगा। अब जो कोर्ट है आंसर रिक्वायर करने के लिए क्या कर सकेगी, ऑर्डर दे सकेगी कि भाई या तो बाय एफिडेविट आप आंसर करो या फिर बाय वाइवा वॉइस उसको एग्जामिन कर लिया जाएगा, जैसा भी कोर्ट डायरेक्ट करेगी। तो ये बात आपकी रूल नंबर 11 में मेंशन है।
तो यहाँ पर हमने ऑर्डर नंबर 11 के रूल नंबर 1 से लेकर रूल नंबर 11 तक डिस्कस कर लिए हैं जो कि इंटेरोगेटरी से संबंधित थे। रूल नंबर 21 जो है, हम जब सारे रूल डिस्कस कर लेंगे रूल ऑर्डर नंबर 11 के, तब हम आपको बताएंगे कि क्या कहता है ये। यहाँ पर पेनल्टी बताई गई है कि अगर आप डिस्कवरी का जो ऑर्डर दिया गया है उसको कंप्लाई नहीं करते हैं तो आपके ऊपर क्या पेनल्टी लगेगी। और इसके अलावा अगर अब हम बात करें रूल नंबर 22 की, तो इसमें सीधा कहा यह गया है कि भाई इंटेरोगेटरीज का जो जवाब दिया गया है उसको आप एविडेंस के रूप में यूज कर सकते हैं, बस इतना आपने ध्यान रखना है। अब अगर हम बात करें आगे के रूल की, रूल नंबर 12 से लेकर रूल नंबर 14 की, तो भाई ये रूल आपके डॉक्यूमेंट की डिस्कवरी से संबंधित है, उस डॉक्यूमेंट की डिस्कवरी से जो कि मैटर इन क्वेश्चन से रिलेटेड है और अपोजिट पार्टी के पोजेशन में है। तो भाई अगर आप उसका इंस्पेक्शन करना चाहते हैं तो उसका इंस्पेक्शन करने के लिए आपको क्या करना होगा, जो डॉक्यूमेंट अपोजिट पार्टी के पोजेशन में है या फिर ऐसे कह सकते हैं पावर में है, ठीक है, पोजेशन में नहीं है, लेकिन उसका लाइक उसने कहीं पर रखा हुआ है डॉक्यूमेंट, किसी और को दिया हुआ है, लेकिन वो जब चाहे मंगवा सकता है, तो इस तरीके से हम कह देते हैं कि उसकी पावर में है डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो या तो पोजेशन में है उसी के पास है, या फिर पावर में है डॉक्यूमेंट। तो अगर उसका इंस्पेक्शन करना है तो भाई उसका इंस्पेक्शन आप बिना उसको प्रोड्यूस करवाए नहीं कर सकते हैं, आपको उसको अदर पार्टी से प्रोड्यूस करवाना पड़ेगा। और अदर पार्टी से प्रोड्यूस करवाने के लिए आपने क्या करना होगा, ठीक है, तो यहाँ पर इससे संबंधित रूल है ये। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें डॉक्यूमेंट्स की, तो देखो टू टाइप्स के डॉक्यूमेंट्स होते हैं। लाइक जैसे कि आपने ऑर्डर नंबर सेवन का रूल नंबर फोर्टीन पढ़ा होगा, वहां पे कह रखा है production of document on which plaintiff sues और रिलाइज। अगर प्लेंटिफ जिन डॉक्यूमेंट के आधार पर, जिन डॉक्यूमेंट के ऊपर वो रिलाई करता है, वो डॉक्यूमेंट उसके पोजेशन में है या फिर पावर में है, उसके सूट में जो उसने क्लेम डाला है उसके सपोर्ट में, तो भाई वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट उसने लिस्ट में एंटर करने होंगे, ठीक है। एंड वो लिस्ट उसने कोर्ट में प्लेंट जब वो प्रेजेंट कर रहा है उस टाइम पर डिलीवर करनी होती है, और एट द सेम टाइम उसने डॉक्यूमेंट डिलीवर करने होते हैं और उनकी कॉपी प्लेंट के साथ फाइल करनी होती है। तो ये ऑर्डर नंबर सेवन के रूल नंबर फोर्टीन में मेंशन है, ठीक है, ये बात। इसी तरीके से आपका जो, तो ये तो हो गया आपके प्लेंटिफ की प्लीडिंग में मेंशन डॉक्यूमेंट, ठीक है। अब अगर हम बात करें उन डॉक्यूमेंट की जो कि रिटर्न स्टेटमेंट में डिफेंडेंट की मेंशन होते हैं, तो उनका जिक्र किया गया है रूल नंबर वन ए में, ऑर्डर नंबर एट के, ठीक है। तो ऑर्डर नंबर एट के रूल वन ए में सीधा सीधा ये कह दिया गया है कि भाई जो डॉक्यूमेंट डिफेंडेंट के पास है, जिनके ऊपर वो रिलाई करता है या फिर जो कि उसके पास है उसके डिफेंस, उसके क्लेम की सपोर्ट में, वो डॉक्यूमेंट भाई उसने क्या करने होंगे, जब वो रिटर्न स्टेटमेंट प्रेजेंट कर रहा है उस टाइम पर ही वो डॉक्यूमेंट डिलीवर करने होंगे और उनकी कॉपी रिटर्न स्टेटमेंट के साथ फाइल करनी होगी। तो पहली क्लास डॉक्यूमेंट की वो हो गई जो कि भाई पार्टीज ने, लाइक प्लेंटिफ ने प्लेंट में और जो डिफेंडेंट है उसने अपनी रिटर्न स्टेटमेंट में क्या कर दिया, स्टेट कर दी है कि ये डॉक्यूमेंट हमारे केस की सपोर्ट में हमारे पास है, और वो कोर्ट में उसी टाइम पर उन्होंने जैसे कि वो अपनी प्लीडिंग प्रेजेंट कर रहे थे डिलीवर किया है और उनकी कॉपी अपनी प्लीडिंग के साथ फाइल किया है। तो एक क्लास डॉक्यूमेंट की ये हो गई। दूसरी क्लास डॉक्यूमेंट की वो है जो कि प्लीडिंग में पार्टीज ने रेफर नहीं किए हैं, other document in the possession और power of the party but not refer to in the pleadings of the parties, ठीक है। तो उन डॉक्यूमेंट की बात की गई है कहां पर, रूल नंबर ट्वेल्व से लेकर रूल नंबर फोर्टीन में उन डॉक्यूमेंट के प्रोड्यूस करवाने की बात की गई है। तो यहाँ पर अगर हम पढ़ें रूल नंबर ट्वेल्व, तो रूल नंबर ट्वेल्व में ये कहा गया है कि भाई अगर आपने वो डॉक्यूमेंट जो कि अदर पार्टी के पावर में है, पोजेशन में है और वो मैटर इन क्वेश्चन से संबंधित है सूट के, तो अगर वो डॉक्यूमेंट आपने क्या करना है, प्रोड्यूस करवाना है कोर्ट में, तो इस चीज के लिए क्या करना होगा, जिस भी पार्टी को करवाना है ये चीज, वो क्या कर सकेगी, बिना एफिडेविट फाइल के, ठीक है। यहाँ पर जो पार्टी चाह रही है प्रोड्यूस करवाना for the purpose of inspection of that document, उसको जरूरत नहीं है कि वो एफिडेविट फाइल करे, ठीक है। वो क्या करेगी, बिना एफिडेविट फाइल किए अप्लाई करेगी कोर्ट में कि भाई आप ऑर्डर दो अदर पार्टी को सूट की डायरेक्ट करते हुए कि भाई वो जो भी डॉक्यूमेंट वो निकलवाना चाह रहे हैं उसके पोजेशन में है, पावर में है, मैटर इन क्वेश्चन जो है सूट में उससे रिलेटेड, उसको उसकी डिस्कवरी के लिए, ठीक है, उसकी डिस्कवरी के लिए क्या करो, ओथ पर ऑर्डर दो, ठीक है, अदर पार्टी को। तो इस चीज का ऑर्डर दिलवाने के लिए कोर्ट में कोई भी पार्टी बिना एफिडेविट के अप्लाई कर सकती है। रूल नंबर 12 में पहली बात ये मेंशन है। उसके बाद यहाँ पर ये कहा गया है कि एप्लीकेशन को सुनने के बाद जो कोर्ट है वो क्या कर सकती है, या तो रिफ्यूज कर सकती है या फिर एडजर्न कर सकती है जो एप्लीकेशन दिया गया उस, और वो भी तब जब कोर्ट सेटिस्फाई होती है कि भाई जो ये पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट की डिस्कवरी करवाने के लिए अप्लाई किया गया है ये नेसेसरी नहीं है, ये या फिर सूट की इस स्टेज पर नेसेसरी नहीं है, तो इस सिचुएशन में जो कोर्ट है वो एप्लीकेशन को या तो रिफ्यूज कर सकती है या फिर एडजर्न कर सकती है, या फिर जो कोर्ट है वो ऑर्डर दे सकती है कि भाई जो सर्टेन क्लासेस ऑफ डॉक्यूमेंट की मेंशन की गई है कि ये डॉक्यूमेंट निकलवाना है, कि या तो वो कह दे कि भाई ये सारे आप लेकर आ जाओ, या फिर लिमिटेड कि ये वाले ने ये ये लेकर आ जाओ, ठीक है। इस तरीके से डिस्कवरी का ऑर्डर दे सकती है in its discretion be thought fit, जैसा भी उसको सही लगता है कोर्ट को, ठीक है। ये कोर्ट के पास डिस्क्रिप्शन है, कोर्ट अपनी डिस्क्रिशनरी पावर एक्सरसाइज कर सकती है। प्रोवाइजो में ये बात लिखी है, discovery shall not be order when and so far as the court shall be of opinion that it is not necessary either for disposing of fairly of the suit or for saving costs। कि भाई डॉक्यूमेंट की डिस्कवरी करवाने के लिए जो एप्लीकेशन डाला गया है, अगर हम डिस्कवरी करवाते हैं डॉक्यूमेंट का तो भाई इससे जो सूट है उसका फेयर ट्रायल नहीं हो पाएगा, सूट को फेयरली डिस्पोज ऑफ नहीं किया जा सकेगा और इस तरीके से अनावश्यक खर्चा होगा। तो इसलिए अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि ऐसा करना सही नहीं है तो तब इस सिचुएशन में कोर्ट ऐसा ऑर्डर नहीं देगी, डिस्कवरी का ऑर्डर कोर्ट नहीं देगी। अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि ये सूट के फेयर ट्रायल को अफेक्ट कर सकता है या फिर इससे अनावश्यक खर्चा हो सकता है, कॉस्ट लगेगी जो कि जरूरी नहीं है, तो इस सिचुएशन में कोर्ट ऑर्डर नहीं देगी डॉक्यूमेंट की डिस्कवरी का। अब यहाँ पर रूल नंबर 13 की अगर हम बात करें तो इससे पहले जैसे कि रूल नंबर 12 में हमने आपको बताया था कि जो भी पर्सन डॉक्यूमेंट की डिस्कवरी के लिए अप्लाई करेगा उसको एफिडेविट लगाने की जरूरत नहीं होगी, लेकिन जो डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करेगा उसके लिए यहाँ पर है कि वो डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करने वाला जो पर्सन है वो एफिडेविट लगाएगा, ठीक है। और वो एफिडेविट में मेंशन करेगा कि अगर उसको किसी डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करने में ऑब्जेक्शन है कि भाई मैं ये वाला डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस नहीं करना चाहता हूँ, इस चीज़ से मैं ऑब्जेक्शन करता हूँ कि मुझे ये डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस ही नहीं करना है, कि भाई ये डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करने में मुझे आपत्ति है, मुझे ऑब्जेक्शन है, आई ऑब्जेक्ट। तो अगर कोई ऑब्जेक्शन रेज कर रहा है, स्पेसिफाई करेगा कि वो प्रोड्यूस करने से ऑब्जेक्ट कर रहा है। और ये जो आपका एफिडेविट है इसके लिए फॉर्मेट दिया गया है अपेंडिक्स सी के फॉर्म नंबर 5 में, ठीक है, उसको आप फॉलो करेंगे विद सच वेरिएशन जैसे कि सर्कमस्टांसेस रिक्वायर करते हैं। जैसे कि रूल नंबर 12 में हमने आपको बताया कि कोई भी पार्टी डिस्कवरी के लिए किसी डॉक्यूमेंट की कोर्ट से ऑर्डर ऑब्टेन करने के लिए एप्लीकेशन दे सकती है कोर्ट में। अब यहाँ पर रूल नंबर 14 में सीधा सीधा कोर्ट को ये पावर है कि भाई कोर्ट जो है वो कोई भी डॉक्यूमेंट जो कि मैटर इन क्वेश्चन से रिलेटेड है सूट में, उसको प्रोड्यूस करवाने के लिए सूट जब पेंडिंग में है उस दौरान किसी भी समय किसी भी पार्टी को ओथ पर क्या कर सकती है, ऑर्डर दे सकती है उस डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करवाने के लिए जो कि उस पार्टी के पोजेशन में है, पावर में है और उस सूट के मैटर इन क्वेश्चन से, किसी मैटर इन क्वेश्चन से रिलेटेड है, तो भाई उसको प्रोड्यूस करवाने के लिए ओथ पर, वो भी कब, जब सूट पेंडिंग में, उस दौरान कभी भी, ठीक है, किसी भी समय, तो ये चीज लॉफुल होगी, ये कहा गया है रूल नंबर 14 में, यानी कि कोर्ट को पावर दी गई है। और ये कहा गया है कि जब वो डॉक्यूमेंट जिसको प्रोड्यूस करवाने के लिए कोर्ट ने ऑर्डर दिया था वो प्रोड्यूस किया जाता है तो कोर्ट उस डॉक्यूमेंट के साथ उस तरीके से डील कर सकेगी जैसा कि जस्ट अपीयर होगा, जैसा कि न्यायोचित होगा। बस यही बात कही गई है रूल नंबर 14 में। रूल नंबर 15 से लेकर 18 तक की जो रूल है वो डॉक्यूमेंट के इंस्पेक्शन यानी कि डॉक्यूमेंट के निरीक्षण से संबंधित है। तो यहाँ पर सबसे पहले रूल की अगर हम बात करें रूल नंबर 15 की, जो कि डॉक्यूमेंट के इंस्पेक्शन से संबंधित रूल है, इसमें कहा गया है कि इश्यूज के सेटलमेंट के दौरान या फिर पहले हर एक पार्टी सूट की एंटाइटल है, हकदार है अदर पार्टी जो है सूट की उसको नोटिस देने के लिए कि भाई आपने जिस डॉक्यूमेंट का जिक्र अपनी प्लीडिंग में या फिर एफिडेविट में या फिर अपनी प्लीडिंग के साथ जो आपने लिस्ट एनेक्स की है उसमें जो डॉक्यूमेंट आपने एंटर किया है कि भाई वो डॉक्यूमेंट आप क्या करो, प्रोड्यूस करो, क्योंकि भाई हम उसको इंस्पेक्ट करना चाहते हैं या फिर हमारा प्लीडर उसको क्या करेगा, उसका इंस्पेक्शन करेगा, निरीक्षण करेगा और हमें परमिट किया जाए कि हम उसकी कॉपी ले सकें, ठीक है। इस चीज़ के लिए नोटिस देने के लिए हर एक पार्टी सूट की एंटाइटल है, हकदार है, ये कहा गया है रूल नंबर 15 में। अब यहाँ पर ये कहा गया है कि भाई अगर कोई पार्टी क्या करती है, जिसको नोटिस किया गया था वो उसको कंप्लाई नहीं करती है, तो भाई जिस डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करवाने के लिए for the purpose of inspecting such document क्या किया गया था, नोटिस दिया गया था। अब जैसे कि नोटिस का कंप्लाई नहीं किया है जिस पार्टी को नोटिस किया गया था, अब वो पार्टी उस डॉक्यूमेंट को अपने बिहाफ में, अपने सूट में क्या नहीं कर सकती, एविडेंस के रूप में यूज नहीं कर सकती है। उसके लिए उसको कोई आज़ादी नहीं दी जाएगी, उसको इजाज़त नहीं दी जाएगी इस चीज़ की कि भाई आप उस डॉक्यूमेंट को अब अपने एविडेंस के लिए अपने बिहाफ में, अपने केस में यूज़ कर सकते हो, ये इजाज़त उसको नहीं दी जाएगी जब तक कि वो सेटिस्फाई ना कर दे कोर्ट को कि भाई he being a defendant to this suit, जो डॉक्यूमेंट था जिसको प्रोड्यूस कराने के लिए नोटिस दिया गया था वो Only उसकी टाइटल से रिलेटेड था। तो पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी सिचुएशन ये कही है कि अगर कोई पार्टी क्या कर रही है जो कंप्लाई नहीं कर रही है नोटिस का, वो क्या कर रही है, कोर्ट को कोई कॉज बता रही है या फिर कोई एक्सक्यूज़ बता रही है कि भाई इस वजह से हम नहीं कंप्लाई करे हैं नोटिस का, तो तब अगर कोर्ट को लगता है हाँ ये सफिशिएंट कारण बताया है इसने कि क्यों इसने नोटिस को कंप्लाई नहीं किया है, तो तब जो कोर्ट है वो क्या कर सकती है, वो अलाउ कर सकती है पार्टी को कि भाई आप जो डॉक्यूमेंट है उसको आप एविडेंस के रूप में यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर कोई कोर्ट टर्म्स एंड कंडीशन वगैरह भी रख सकती है, कॉस्ट वगैरह भी ले सकती है, जैसे कि कोर्ट को सही लगता है, ठीक है। और जो भी टर्म्स एंड कंडीशन रखी जाती हैं ये सब क्या होनी चाहिए, रीजनेबल होनी चाहिए। और रूल नंबर 16 में कहा गया है कि भाई जैसे कि डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करवाने के लिए रूल नंबर 15 के तहत नोटिस दिया जा रहा है उस डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करवाने के लिए जो कि प्लीडिंग में जिसका जिक्र किया गया था, या फिर जिसका एफिडेविट में जिक्र किया गया था, या फिर जो कि उस लिस्ट में मेंशन था जो कि प्लीडिंग के साथ अनेक्स की गई थी। तो भाई नोटिस जो दिया जाएगा ना प्रोड्यूस करवाने के लिए डॉक्यूमेंट को, उसका जो फॉर्मेट है वो दिया गया है अपेंडिक्स सी में फॉर्म नंबर 7 में, ये कहा गया है रूल नंबर 16 में बस।
अब यहाँ पर अगर हम बात करें रूल नंबर 17 की, तो यहाँ पर ये कहा गया है कि जिस पार्टी को रूल नंबर 15 के तहत नोटिस दिया गया था, तो जैसे ही उसको क्या होता है, नोटिस रिसीव होता है, वो उस दिन से 10 दिन के अंदर उस पार्टी को जिसने नोटिस दिया था नोटिस देगी। क्या नोटिस देगी कि भाई हमने डॉक्यूमेंट डिलीवर कर दिया है, कि 3 दिन का टाइम आपको दिया जा रहा है, विद इन 3 डेज आप आइए डॉक्यूमेंट को क्या करिए, इंस्पेक्ट करिए, ठीक है, डॉक्यूमेंट का इंस्पेक्शन करिए उस डॉक्यूमेंट का जिसको वो प्रोड्यूस करने से ऑब्जेक्शन रेज नहीं कर रही है। और कहाँ पर जाकर इंस्पेक्शन किया जा सकता है, उसके प्लीडर के ऑफिस में, या फिर अगर कोई बैंकर्स बुक है, या फिर कोई अदर अकाउंट बुक है, या फिर कोई ऐसी बुक है जो कि कॉन्स्टेंटली यूज़ की जाती है for the purpose of any trade और बिजनेस, तो भाई उसकी जो यूजुअल प्लेस है कस्टडी की, वहां पर जाकर उसको इंस्पेक्शन किया जा सकता है। और नोटिस जो भेजेगी ना पार्टी, उसमें वो ये भी स्टेट करेगी कि भाई वो कौन से डॉक्यूमेंट को प्रोड्यूस करने से ऑब्जेक्शन कर रही है, किन आधारों पर, किन ग्राउंड पे कर रही है, ठीक है, ये भी स्टेट करेगी नोटिस में। और जो नोटिस है उसका जो फॉर्मेट है, उसका फॉर्मेट दिया गया है अपेंडिक्स सी में फॉर्म नंबर 8 में, ठीक है। तो ये कहा गया है रूल नंबर 17 में।
रूल नंबर 18 में ये कहा गया है कि जिस पार्टी को रूल नंबर 15 के तहत नोटिस भेजा गया था, नोटिस सर्व हुआ है, ठीक है, भेजा गया है, वो पार्टी क्या कर रही है, रूल नंबर 17 के तहत जो उसको नोटिस भेजना होता है टाइम बताने के लिए कि भाई डॉक्यूमेंट हमने डिलीवर कर दिया है, आज हमने डिलीवर किया है, आज के दिन से 3 दिन तक का समय आपको दिया जाता है, आप आइए डॉक्यूमेंट का इंस्पेक्शन कर लीजिए। अगर ऐसा नोटिस देने में रूल नंबर 17 के तहत पार्टी ओमिशन कर देती है या फिर वो ऑब्जेक्शन करती है इंस्पेक्शन के लिए कि हमें नहीं करवाना इंस्पेक्शन, या फिर वो ये ऑफर देती है कि भाई प्लीडर के ऑफिस में नहीं करना इंस्पेक्शन, हम चाहते हैं कि जो डॉक्यूमेंट है उसका इंस्पेक्शन प्लीडर के ऑफिस के अलावा किसी और ही जगह किया जाए, तो तब इन सिचुएशंस में क्या हो सकता है, यहाँ पर जो भी सिचुएशंस हमने डिस्कस की हैं, जो कोर्ट है वो क्या कर सकती है, वो उस जगह उस तरीके से इंस्पेक्शन किए जाने का ऑर्डर दे सकती है जो कि कोर्ट को सही लगता है। ठीक है, यहाँ पर कोर्ट देखेगी कि भाई किस जगह डॉक्यूमेंट का इंस्पेक्शन किया जाना सही है, किस वे में किया जाना सही है, जैसा भी कोर्ट को सही लगता है वैसा कोर्ट यहाँ पर ऑर्डर देगी। और प्रोवाइजो में ये बात मेंशन है कि भाई रूल नंबर 18 के तहत कोर्ट तब ऑर्डर नहीं देगी अगर कोर्ट का ओपिनियन ऐसा है कि भाई अगर वो ऑर्डर देती है रूल नंबर 18 के तहत तो जो सूट है वो फेयरली डिस्पोज ऑफ नहीं हो पाएगा और बल्कि क्या हो जाएगा, अनावश्यक खर्चा होगा। तो सूट के फेयरली डिस्पोज ऑफ होने के लिए ये जरूरी नहीं है कि रूल नंबर 18 के तहत ऑर्डर दिया जाए, या फिर रूल नंबर 18 के तहत अगर ऑर्डर दिया जाएगा तो अनावश्यक खर्चा होगा। तो कोर्ट की ओपिनियन अगर ऐसी है तो इस सिचुएशन में कोर्ट रूल नंबर 18 के तहत कोई ऑर्डर नहीं देगी, ये बात प्रोवाइजो में मेंशन है।
अब यहाँ पर अगर हम बात करें रूल नंबर 19 की, तो यहाँ पे ये कहा गया है कि अगर कोई बिजनेस बुक के इंस्पेक्शन के लिए अप्लाई किया गया है तो जो कोर्ट है वो उस ओरिजिनल बुक के इंस्पेक्शन के बजाय उसकी वेरीफाइड कॉपी के इंस्पेक्शन किए जाने का ऑर्डर दे सकती है। उसमें की गई किसी एंट्री के वेरीफाइड कॉपी के इंस्पेक्शन किए जाने का कोर्ट ऑर्डर दे सकती है कि भाई जो उसमें की गई एंट्रीज हैं उनकी कॉपी फर्निश की जाए और वो वेरीफाइड होनी चाहिए by the affidavit of some person जिसने क्या किया हो, ओरिजिनल एंट्रीज को कॉपीज के साथ एग्जामिन किया हो। और जो एफिडेविट वो देगा उसमें वो स्टेट करेगा कि भाई अगर ओरिजिनल में कोई हेर फेर की गई है, कोई एरेजर्स हैं या फिर कोई इंटरलिनिएशंस किए गए हैं, अल्टरेशंस की गई हैं, तो इस चीज़ के बारे में भी वो पर्सन जो एग्जामिन कर रहा है, जो वेरीफाई कर रहा है कॉपी को एफिडेविट में, ये चीज़ भी वो लिखेगा कि भाई ओरिजिनल में ये हेरफेर की गई है। ठीक है, इस तरीके से वो स्टेट करेगा एफिडेविट में जो वेरीफाई कर रहा है पर्सन ओरिजिनल एंट्रीज की कॉपी को। ठीक है, प्रोवाइजो में ये बात लिखी है, notwithstanding that such copy has been supplied the court may order inspection of the book from which copy was made. Proviso में ये बात मेंशन है कि जो कॉपी है अगर वो सप्लाई कर दी जाती है, उसके सप्लाई किए जाने के बावजूद भी जो कोर्ट है वो ऑर्डर दे सकती है जिस बुक से कॉपी किया गया है, जिस बुक की पर्टिकुलर एंट्री को कॉपी किया गया है, उस बुक के ही इंस्पेक्शन किए जाने का कोर्ट क्या कर सकती है, ऑर्डर भी दे सकती है। ठीक है, ये कहा गया है रूल नंबर 19 के सब रूल 1 में।
अब यहाँ पर सब रूल 2 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये कहा गया है कि भाई जैसे कि आपको पता ही होगा कि कुछ डॉक्यूमेंट को डिस्क्लोज ना करने के लिए हमें प्रिविलेज मिले हुए होते हैं, विशेष अधिकार मिले हुए होते हैं, और इससे रिलेटेड एक वीडियो भी है जो कि आपको आई बटन पर मिल जाएगा INDIAN EVIDENCE ACT का। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि अगर उन डॉक्यूमेंट के इंस्पेक्शन की मांग की गई है तो तब हम ये क्लेम कर रहे हैं कि भाई हम नहीं कर सकते डिस्क्लोज उस डॉक्यूमेंट को क्योंकि हमें प्रिविलेज मिला हुआ है। तो यहाँ पर सब रूल टू में कह रहे हैं कि कोर्ट के लिए लॉफुल होगा कि वो क्या करे, डॉक्यूमेंट को खुद ही इंस्पेक्ट करे। किस लिए? ये डिसाइड करने के लिए कि भाई जो क्लेम किया गया है प्रिविलेज का वो वैलिड है या नहीं, जब तक कि वो डॉक्यूमेंट आपका स्टेट के मैटर से संबंधित नहीं है। कहने का मतलब यही है, सब रूल टू के तहत जो कोर्ट को पावर दी गई है प्रिविलेज डॉक्यूमेंट को इंस्पेक्ट करने की, वो आपकी उन डॉक्यूमेंट तक एक्सटेंड नहीं होती है जो कि आपके matter of state, affair of state से रिलेटेड है। यहाँ पर ये जो आपका सब रूल टू है, इसके तहत कोर्ट इंस्पेक्शन करने की पावर जो एक्सरसाइज करेगी वो उन लिमिटेशंस में रहते हुए करेगी जो कि आपकी सेक्शन 162 ऑफ INDIAN EVIDENCE ACT में प्रिस्क्राइब की गई है। और यहाँ पर ये जो बातें हम आपको बता रहे हैं एक केस में हेल्ड हुई थी जो कि है state of Punjab versus Sodhi Sukhdev. Rule number twenty में प्रीमेच्योर डिस्कवरी की बात की गई है। तो प्रीमेच्योर डिस्कवरी क्या होती है ये आपको समझ में तब आएगा जब आप ये पूरा रूल पढ़ लेंगे। तो देखो होता क्या है, जैसे कि मान लो जो ए पार्टी है वो डिस्कवरी करवाना चाहती है बाय वे ऑफ इंटेरोगेटरीज, या फिर वो चाहती है कि जो बी के पोजेशन में डॉक्यूमेंट है वो उसको प्रोड्यूस करे, या फिर जो ए है वो किसी पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट का इंस्पेक्शन करना चाहता है कि भाई वो डॉक्यूमेंट जो कि बी ने अपने प्लीडिंग में मेंशन किया था या फिर एफिडेविट में मेंशन किया था या फिर उस लिस्ट में मेंशन किया था जो कि उसने एनेक्स किया था अपनी प्लीडिंग के साथ, ठीक है। तो अब उसका वो इंस्पेक्शन करना चाहता है, तो इन दोनों में से जो भी वो चाहता है, ठीक है, या तो डिस्कवरी करवाना या फिर इंस्पेक्शन करना। तो इस सिचुएशन में जो ए है वो डिजायर कर रहा है। अब अगर बी इस चीज का क्या कर रहा है, ऑब्जेक्शन कर रहा है, तो इस सिचुएशन में क्या होगा? इस सिचुएशन में अगर कोर्ट को ये सेटिस्फाई होता है कि भाई जो ए है उसका राइट टू डिस्कवरी या फिर इंस्पेक्शन है या नहीं, ये जो चीज है तब पता चलेगी अगर हम क्या कर लेते हैं, जो सूट में कोई इशू है या फिर कोई क्वेश्चन है डिस्प्यूट में, उसको डिटरमाइन कर लेते हैं। यानी कि ये चीज कि भाई जो ए है उसका राइट टू डिस्कवरी है या नहीं, उसका राइट टू इंस्पेक्शन है या नहीं, ये चीज, ये सवाल का जो जवाब है वो डिपेंड करता है किसी पर्टिकुलर सूट में, डिस्प्यूट में जो कोई क्वेश्चन है या फिर जो कोई इशू है उसके डिटर्मिनेशन पर, या फिर कोर्ट को किसी अदर रीजन की वजह से ये सेटिस्फाई होता है कि भाई ये डिजायरेबल है कि राइट टू डिस्कवरी या फिर राइट टू इंस्पेक्शन है या नहीं। इसको डिसाइड करने से पहले सूट में, डिस्प्यूट में जो कोई क्वेश्चन है या फिर जो कोई इशू है पहले उसको डिटरमाइन किया जाए। तो इस सिचुएशन में जो कोर्ट है वो पहले उस इशू, उस क्वेश्चन को डिटरमाइन करने का ऑर्डर देगी, और जो डिस्कवरी या फिर इंस्पेक्शन के बारे में सवाल है कि भाई ये राइट है या नहीं, इसको वो रिजर्व कर लेगी कि भाई ये चीज़ हम बाद में डिटरमाइन करेंगे। तो इसी चीज़ को हम कहते हैं प्रीमैच्योर डिस्कवरी।
यानी कि कि भाई पहले हम उस इशू या फिर क्वेश्चन को डिटरमाइन करें जिसके डिटर्मिनेशन पर इस सवाल का जवाब निर्भर करता है कि राइट टू डिस्कवरी है या नहीं, राइट टू इंस्पेक्शन है या नहीं। इस चीज़ को हम कहते हैं प्रीमेच्योर डिस्कवरी।
अब यहाँ पर अगर हम बात करें रूल नंबर 21 की, तो इसमें ये कहा गया है कि जैसे कि ऑर्डर किया गया था इंटरोगेटरीज का आंसर करने के लिए या फिर डॉक्यूमेंट के इंस्पेक्शन या फिर डिस्कवरी के लिए ऑर्डर किया गया था, और अगर कोई पार्टी इस ऑर्डर को कंप्लाई करने में फेल हो जाती है, या फिर डायरेक्ट ऐसे कह सकते हो आप कि जो ऑर्डर किया गया था ना डिस्कवरी का, उसको कंप्लाई करने में अगर कोई पार्टी फेल हो जाती है और अगर वो पार्टी प्लेंटिफ है तो इस सिचुएशन में भाई उसका सूट डिसमिस कर दिया जाएगा, और अगर वो पार्टी क्या है, डिफेंडेंट है, तो भाई उसकी डिफेंस स्ट्रक आउट कर दी जाएगी और उसको उसी पोजीशन पर ला दिया जाएगा जैसे कि उसने खुद को डिफेंड नहीं किया। और यहाँ पर यह कहा गया है कि भाई रूल नंबर 21 के तहत कोई भी ऑर्डर अगर पास किया जा रहा है तो भाई वो पास किया जाएगा only after giving notice and a reasonable opportunity of being heard to the plaintiff और the defendant as the case में भी, कि भाई अगर प्लेंटिफ से फेलियर हुआ है या फिर डिफेंडेंट से फेलियर हुआ है, तो जिससे भी हुआ है फेलियर, तो उनको भाई अपॉर्चुनिटी दी जाएगी पहले, ठीक है, रीजनेबल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी सुनवाई की और उनको नोटिस दिया जाएगा, उसके बाद ही ऑर्डर पास किया जाएगा रूल नंबर 21 के तहत। और फिर यहाँ पर यह कहा गया है सब रूल 2 में कि भाई अगर रूल नंबर 21 के तहत क्या कर दिया गया है, सूट डिसमिस कर दिया गया है क्योंकि भाई प्लेंटिफ से फेलियर हो गया था, मतलब उसने डिस्कवरी का जो ऑर्डर दिया गया था ना प्लेंटिफ को, उसको उसने कंप्लाई नहीं किया, तो भाई कोर्ट ने रूल नंबर 21 के तहत क्या कर दिया, सूट डिसमिस कर दिया। अब जब सूट डिसमिस हो गया है तो अब plaintiff same cause of action पर नया सूट नहीं ला सकता है, ये कहा गया है सब रूल 2 में। तो यहाँ पर आप कनेक्ट करेंगे सेक्शन नंबर 12। सेक्शन नंबर 12 में यह कहा गया है कि अगर प्लेंटिफ को बाय रूल्स, रूल्स के तहत प्रिक्लूड किया गया है कोई सूट इंस्टीट्यूट करने के लिए किसी पर्टिकुलर कॉज ऑफ एक्शन पर, तो भाई वो उस कॉज ऑफ एक्शन पर किसी भी कोर्ट में जिस पर CPC अप्लाई होता है सूट इंस्टीट्यूट करने के लिए एंटाइटल नहीं होगा। तो यहाँ पर सेक्शन नंबर 12 के तहत जिन रूल्स की बात की गई है ना CPC में, जो रूल्स प्लेंटिफ को प्रिक्लूड कर रहे हैं, उन रूल्स में आपका ऑर्डर नंबर 11 का रूल नंबर 21 का सब रूल 2 भी शामिल है, तो ये आप कनेक्ट जरूर कर लीजिएगा। रूल नंबर 22 हमने पहले डिस्कस कर लिया था कि भाई अगर इंटेरोगेटरीज डिलीवर किए गए हैं और उनका आंसर जो किया गया है उनके आंसर को एविडेंस में किसी भी ट्रायल की स्टेज पर यूज किया जा सकता है, ये बात रूल नंबर 22 में है, इससे ज़्यादा कुछ आपको ध्यान नहीं रखना है। और फिर इसके बाद रूल नंबर 23 में सीधे सीधे ये कहा है कि भाई ये जो आपका ऑर्डर नंबर 11 है ये आपका minor plaintiffs, minor defendant and to the next friends and guardians for the suit of person under disability, इन सभी के ऊपर अप्लाई होता है। माइनर प्लेंटिफ के ऊपर भी अप्लाई होता है, डिफेंडेंट जो है माइनर उनके ऊपर भी अप्लाई होता है, और अगर कोई अंडर डिसेबिलिटी पर्सन है तो उसका जो नेक्स्ट फ्रेंड है जिसके थ्रू सूट लाया जा रहा है या फिर कोई गार्जियन है उसका जिसके थ्रू सूट लाया जा रहा है, तो उनके ऊपर भी ऑर्डर नंबर 11 के प्रोविजंस अप्लाई होंगे, ये कहा गया है रूल नंबर 23 में। तो ये था आपका पूरा का पूरा ऑर्डर नंबर 11 जो कि हमने आज की वीडियो में कवर किया है।
तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं, जितना कम ड्यूरेशन हो सकता था आज की क्लास का हमने करने की कोशिश की है। ऑर्डर नंबर 11 को जितना कम टाइम में हम आपको पढ़ा सकते हैं उतना कम टाइम में पढ़ाने की हमने कोशिश की है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ऑर्डर नंबर 12। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और CPC की सारी वीडियोस अगर आपको चाहिए तो सारी की सारी एक playlist में मिलेंगी, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार आप जरूर चेक कर लेना।
सो गाइस, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक करना, जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और साथ ही आपको बता दूं कि जो CPC के वीडियो लेक्चर्स हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो हम उसकी जो ई बुक है, हमारी वीडियोस लेक्चर की जो ई बुक है वो हम तैयार कर रहे हैं साथ साथ में ही, तो लगभग नवंबर तक वो तैयार हो जाएगी। अगर आपको वो ख़रीदनी है तो उसका प्राइस हंड्रेड रुपीज़ रहने वाला है। आप उसको ख़रीदने के लिए हमारे ईमेल एड्रेस पर मेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा। और IPC के जो भी वीडियो लेक्चर्स हैं हमारे, उसकी भी ई बुक अवेलेबल है, उसको ख़रीदना है आपने तो उसके लिए भी आप हमें मेल कर सकते हैं। और हमारा जो INDIAN EVIDENCE ACT है उसके जो हमारे लेक्चर हैं सेक्शन 17 से लेकर सेक्शन 167 तक के, उसका भी ई बुक अवेलेबल है। ई बुक मतलब पीडीएफ, पीडीएफ नोट्स, ठीक है, वो अवेलेबल है। अगर आपको ख़रीदने हैं तो हमारे ईमेल एड्रेस पर हमें आप मेल कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। सो गाइस, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।